समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष मुलायम सिंह यादव ने दादरी मामले पर बयान दिया है। मुलायम सिंह ने कहा है कि दादरी मामले में बीजेपी के 3 लोग शामिल थे और अगर पीएम मोदी उनसे इस बारे में पूछेंगे तो वो नाम बता देंगे। लखनऊ में एसपी की यूथ ब्रिगेड की मीटिंग के दौरान मुलायम सिंह ने कहा कि दादरी कांड में Akhlaq के मर्डर में बीजेपी के 3 लोगों का हाथ था। दादरी की घटना को एक सोची समझी साजिश के तहत अंजाम दिया गया था। ये सब कुछ एक संगठन के इशारे पर हुआ था। मुलायम ने पीएम मोदी पर निशाना साधते हुए कहा कि पीएम मोदी भले ही भेदभाव मिटाने की बात करते हैं, लेकिन बीजेपी के लोग हत्या करा रहे हैं। बता दें, पिछले साल ग्रेटर नोएडा के दादरी इलाके के बिसाड़ा गांव में बीफ को लेकर विवाद उठा था, जिसके बाद भीड़ ने 52 साल के मोहम्मद Akhlaq को उसके घर से बाहर मार डाला।
वो हत्या करने वाले कौन थे? मैंने तीन नाम लिए और तीनों नाम भारतीय जनता पार्टी से संबंधित थे। मैंने कहा अगर प्रधानमंत्री बुलाएंगे तो तीनों नाम भी बता देंगे। फिर लोगों ने कहा, अपने लोगों ने, कि आपने कह दिया जाओ तो सब गए और ये बैठे हैं, आपके अध्यक्ष भी बैठे हैं, ये जानते हैं तीन कौन हैं। इन तीनों ने वहां के निर्दोष जिसका बेटा सीमा पर था उसकी हत्या कर दी।
उधर कांग्रेस ने मुलायम सिंह से नाम बताकर कार्रवाई करने की बात कही है।
हमारा तो आरोप ही यही है कि भारतीय जनता पार्टी और उसके साथ जुड़े संगठनों ने वहां बिहार के चुनाव को देखते हुए एक निर्दोष की हत्या करने की साजिश रची थी, जिससे दहल उठे पूरा उत्तर भारत और मैं कहूंगा पूरा देश। पर एक आग्रह आदरणीय मुलायम सिंह जी से मैं करना चाहूंगा, प्रतीक्षा न करें वो कि Narendra Modi जी उनसे कहें तब वो तीनों नाम बताएंगे, बल्कि मेरा उनसे आग्रह अनुरोध है कि देश के हित में और उत्तर प्रदेश के हित में उन तीनों का नाम सार्वजनिक कर दें।
वहीं जहां तक बात करें बीजेपी की, तो बीजेपी मुलायम सिंह यादव के इस बयान पर भड़की हुई है।
ये बड़ा अद्भुत एक बयान है। यदि मुलायम सिंह यादव जी ने ऐसा कहा है, वो तो पूर्व मुख्यमंत्री हैं, समझते हैं। क्या ये संदेश भेजना चाहते हैं कि वहां की पुलिस और कानून व्यवस्था तब तक काम नहीं करेगी जब तक मुख्यमंत्री या उतने सीनियर नेता उनको निर्देश ना दे। जहां तक दादरी का विषय है, इसका शायद हो सकता है राजनीतिकरण का एक प्रयास हो। इस विषय को कानून के रूप से देखना चाहिए, जिसने भी गलत किया उस पर कार्रवाई होनी चाहिए और कहीं पर भी इसका राजनीतिकरण उचित नहीं है।